स्वास्थ्य और सुंदरता संबंधित नई वीडियो सबसे पहले देखने के लिए डॉक्टर ठक्कर्स हेल्थ प्लेनेट चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं।
क्या सर्दी खांसी या दमा रोग में केले या अन्य फल खा सकते हैं? Can we eat banana in cold cough and asthma? कई माता ये समझती है कि केला और खट्टे फल खाने से सर्दी खांसी और अस्थमा के रोगों की स्थिति और अधिक खराब हो जाती है। तो क्या यह सच है? इन रोगों से पीड़ित व्यक्ति को कुछ भी खाना खाने या छोड़ने से पहले आहार संबंधित वैज्ञानिक जानकारी लेनी चाहिए। इस वीडियो में हम जानेंगे कि क्या सर्दी खांसी या दमा रोग में केले या अन्य फल खा सकते हैं या नहीं। इस सवाल का वैज्ञानिक और अनुभव आधारित जवाब।
रोग मुक्त होने और रोग मुक्त रहने के लिए एक महत्वपूर्ण टिप इस वीडियो के अंत में दी है,
इसलिए इसे ध्यान से देखें और पूरा देखें। नमस्ते प्यारे दोस्तों, मैं डॉक्टर आशीष ठक्कर आपका आरोग्य मित्र स्वागत करता हूं आप सभी का डॉक्टर ठक्कर हेल्थ प्लेनेट में। क्या केले या अन्य फल खाने से सर्दी खांसी या दमे की तकलीफ हो सकती है? बिल्कुल नहीं, लेकिन कुछ लोगों को केले खाने से सर्दी खांसी या दमे की तकलीफ होती है या बढ़ जाती है। ऐसा क्यों? कुछ उदाहरणों के माध्यम से इसे समझने की कोशिश करते हैं। उदाहरण एक, गुलाब के फूल की एलर्जी। रामलाल नाम के एक बहुत बड़े व्यावसायिक थे। उन्हें गुलाब के फूल की एलर्जी थी। जैसे ही फूल की सुगंध नाक में जाती थी उन्हें बहुत तकलीफ शुरू हो जाती थी। नाक से और आंख से पानी बहने लगता था, सिर भारी हो जाता था, लगातार छींकें शुरू हो जाती थी, फिर नाक बंद होने लगता था। एक बार रामलाल जी स्कूल के प्रोग्राम में मुख्य अतिथि के रूप में गए थे। वहां बच्चों को उनके हाथों से पुरस्कार देने का कार्यक्रम शुरू हुआ। पुरस्कार के लिए एक प्रमाण पत्र और एक गुलाब का फूल रखा था। जैसे ही रामलाल जी ने अपने हाथों से दो तीन विद्यार्थियों को गुलाब का फूल दिया, उन्हें एलर्जी की तकलीफ शुरू हो गई। उनके नाक और आंखों से पानी बहने लगा, छींकें भी आने लगी। उनके पास में एक आयोजक बैठे थे। यह देखकर उन्होंने रामलाल जी से पूछा, क्या मैं आपकी कुछ मदद कर सकता हूँ?
तब रामलाल जी गुस्सा हुए और बोले,
क्या आपको हमारे सेक्रेटरी ने नहीं बताया था कि मुझे गुलाब के सुगंध की एलर्जी है? आयोजक बोले, हाँ, उन्होंने हमें इसके बारे में बताया था, लेकिन हमारे दूसरे एक आयोजक का आग्रह था कि बच्चों को प्रमाण पत्र के साथ एक गुलाब का फूल दिया जाए, इसलिए हमने आप दोनों को ध्यान में रखते हुए नकली गुलाब के फूल रखने का निर्णय लिया। यह फूल तो नकली है सर। जी हाँ मित्रों, फूल थे नकली लेकिन तकलीफ थी असली। यानी एलर्जी कहाँ थी, नाक में या मस्तिष्क में? उदाहरण दो, केले खाने से सर्दी।
भोलू ने एक दिन सुबह को दो केले खा लिए। केले खाने के कुछ समय बाद उसे सर्दी हो गई। उसने पहले से ही यह सुन रखा था कि केले खाने से बहुत से लोगों को सर्दी हो जाती है, इसलिए उसने यह तुरंत ही अनुमान लगा लिया कि मुझे भी केला सहन नहीं होता, मुझे भी केले खाने से सर्दी होती है, और यह अनुमान उसके अंतर्मन में मान्यता के रूप में पक्का हो गया। केला खाना और उसके कुछ समय बाद सर्दी होना यह मात्र योगानुयोग यानी कोइंसिडेंस था। अपनी अज्ञानता के कारण भोलू ने इसमें कारण परिणाम का संबंध जोड़ दिया। अब हम देखते हैं क्या है एलर्जी की बीमारी का रहस्य। एलर्जी के रोग होने के दो मुख्य कारण इस प्रकार है। एक, कमजोर प्रतिकार शक्ति और दो, अंतर्मन की गलत प्रोग्रामिंग। अनेक लोगों में एलर्जी के रोग की वजह व्यक्ति के अंतर्मन में प्रोग्राम मान्यता के रूप में होती है और जहां तक उसके इस प्रोग्राम को वैज्ञानिक तरीके से रीसेट किया नहीं जाता, कोई भी दवाई या ट्रीटमेंट उसे ठीक नहीं कर सकती। अनेक लोगों को खाने पीने या वातावरण की कुछ चीज़ों से एलर्जी होती है। उन्नीस वर्षों की मेडिकल प्रैक्टिस में ऐसे अनेकों मरीजों को मैंने माइंड रीसेट मेथड से पूर्ण रूप से ठीक किया है। इसलिए हमें यह हमेशा ध्यान में रखना चाहिए कि आगे पीछे होने वाली घटनाओं में कारण परिणाम का संबंध होना जरूरी नहीं है। Correlation does not imply causation. एक गलत मान्यता अनेक गलत मान्यताओं को जन्म देती है। जो बातें हम बार बार सुनते हैं, बोलते हैं या सोचते हैं, वह हमारे अंतर्मन में जाकर प्रोग्रामिंग बन जाती है और फिर अंतर्मन उसे हमारे लिए सच्चाई बना देता है। जैसे अगर आप सोचते हैं या बोलते रहते हैं कि मैं तो कमज़ोर हूँ, मेरी बीमारी कभी ठीक नहीं हो सकती, मेरा रोग बहुत बड़ा है, मेरी स्मरण शक्ति कमज़ोर है, मेरी बुद्धि मंद है, मुझे कुछ याद नहीं रहता, तो आपका अंतर्मन आपको वैसा ही बना देता है। हमारा अंतर्मन एक उपजाऊ भूमि की तरह है। आप इसमें जैसे बीज बोओगे वैसा ही फल मिलेगा। अगर आप नीम का बीज बोओगे तो नीम ही मिलेगा और आप आम का बीज बोओगे तो आपको आम ही मिलेगा। इसलिए बच्चों को कभी भी नकारात्मक सूचनाएं नहीं देनी चाहिए, जैसे तू तो बहुत कमज़ोर है, तू डरपोक है, तेरी बीमारी ठीक होगी भी क्या नहीं, तू पढ़ाई में कमज़ोर है, तेरी मेमोरी कमज़ोर है, तू कभी अच्छे मार्क्स नहीं ला सकता, तुझसे तो अच्छा तेरा बड़ा भाई ज़्यादा बुद्धिमान है आदि। लेकिन इससे निराश होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आरोग्य प्रोग्राम को बदला जा सकता है। मेरे माता पिता और उनके द्वारा मुझे प्राप्त हुए आरोग्य प्रोग्राम्स आरोग्य के लिए बिल्कुल सेट नहीं थे। उनकी आरोग्य संबंधित बहुत सी आदतें भी योग्य नहीं थी। इसके फलस्वरूप मेरे आरोग्य ऊर्जा का स्तर बहुत ही बुरा था।
बारिश या ठंडे पानी से थोड़ा सा भी भीगने से मुझे सर्दी, खांसी और अस्थमा की तकलीफ हो जाती थी। लेकिन जब मैंने जोसेफ मर्फी लिखित आपके अवचेतन मन की शक्ति किताब पढ़ी तो मुझे इस गलत प्रोग्राम को डिलीट करने और सही आरोग्य की प्रोग्रामिंग की मेथड के बारे में पता चला। इसके इस्तेमाल का नतीजा यह निकला कि मेरी इक्कीस सालों पुरानी एलर्जी दमा की बीमारी पूर्ण रूप से ठीक हो गई। अब तो मैं तेज ठंडी में भी बिना बीमार पड़े ठंडे पानी से नहा सकता हूँ। कैसे करें माइंड को आरोग्य के लिए रीसेट? माइंड को रीसेट करने के लिए बहुत ही सरल और वैज्ञानिक पद्धति है। इसे माइंड रीसेट या माइंड रिप्रोग्रामिंग कहते हैं। इस विषय में विस्तार से जानकारी प्राप्त करने के लिए जोसेफ मर्फी लिखित आपके अवचेतन मन की शक्ति यह किताब अवश्य पढ़े। यह किताब अनेक भाषाओं में उपलब्ध है। इस बुक को ऑनलाइन खरीदने की लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने दी है, आप चाहे तो वहां से भी इसे खरीद सकते हैं।
महत्वपूर्ण टिप एक छोटे से ब्रेक के बाद।
अगर आप या आपका कोई परिचित व्यक्ति रोग से दुखी है, असफल उपचारों से निराश है या उसे ऑपरेशन की सलाह दी गई है तो मुझसे अवश्य बात करें। अठारह वर्षों के अनुभव आधारित इस दुख को दूर करने या कम करने का कोई उपचार मेरे को पता होगा तो मैं अवश्य बताऊंगा। मुझसे बात करने के लिए एफ सी टाइप करके eight zero nine seven one seven triple four six number पर WhatsApp करें। पांच गलतियां जो आपके और आपके बच्चों के रोगों को जड़ से ठीक नहीं होने देती। इस इबुक को I health planet dot com इस वेबसाइट से फ्री में अभी download करें। इस वेबसाइट की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी है। अब महत्वपूर्ण टिप, धूप से शरीर का इम्यून सिस्टम स्ट्रांग हो जाता है। शरीर को बाहरी इन्फेक्शन से बचाने वाली टी सेल्स की कार्यक्षमता को भी विटामिन डी के माध्यम से बढ़ाया जा सकता है। इसलिए इम्यूनिटी को बढ़ाने के लिए सबसे सस्ता और लाभकारी उपाय हमें अपनाना चाहिए। यह सस्ता उपाय रोजाना पैंतालीस मिनट तक धूप में बैठना है। धूप सेकने के लिए सुबह नौ बजे से लेकर ग्यारह बजे तक का वक्त सबसे अच्छा माना जाता है, क्योंकि इस समय सूर्य की रोशनी में कम यूवी लाइट्स निकलती है।
अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब अवश्य करें। जुड़े रहो, स्वस्थ रहो, खुश रहो।